आज हम बनाने जा रहे हैं दही बड़ा की अलग रेसिपी, जो लगे खाने में बहुत तेश्टी, चलिए हम शुरू करते हैं यह है उरत डाल, जिए हमने चार घंटे पहले पानी में भी गोया है, अब यह फूल गए हैं, और अब अच्छे तरीके से धोएंगे, और फिर ग्रेंडर में इसे हम पीश दें, अब हम इसे अच्छे तरीके से धो दिये हैं, अब इसे हम मिक्सी जार में पीशेंगे, इसे हम मिक्सी किलिंडर में पीश देते हैं, अब इसे खोल के देखते हैं, हुआ है कि नई, हाँ अब यह हो गया है, इसी तरीके से अब में सारा पीश लूँगे, तरीके से में सारा पीश लेंगे, ज्यादा इसे गिला ना करेंगे, तक कि बर्रे अच्छे बने, अब हम इसमें नमक मिलाएंगे, स्वादा अनुसार, मैं इसमें बेकिंग फोर्डा डालूँगे, अब मैं इसमें ज्वाइन मंग्रेला डालूँगे, अब इसे हम अच्छे तरीके से मिलाएंगे, ताकि दही बड़े अच्छे बनें, गोल-गोल फूले हुए बनें, दही से मैंने पानी निकाल लिया है, अब इसे हम अच्छे तरीके से मिट्स करेंगे, दही हमने मतलिये हैं अब इसे साइड में रख देंगे, देखिए ये गूड़ है मैंने पानी में भीगो दिये हैं और ये है इमली इसे भी मैंने पानी में भीगो दिये हैं दो बड़े चमश हमने जीरा लिया है इसे हम अच्छे तरीके से भून लेंगे कि मैंने इसे कडाही में डाल दिये हैं अधिमी आच में इसे हम भूनेंगे दो मिनिट तक इसे भूनेंगे और ध्यान रखेंगे कि जले नहीं कि अनलकतार इसे चलते रहें और हल्का व्रॉन होने तक चलते रहें अब यह जीरे हमारे हुना गए हैं अब इसे हम शिलपटे में पीश लें इसे मैंसी पटे में पीश रही हूं अब इसे हम में ही पीशे लिए दही का पानी ये निकाले हैं उसमें एक कटोरा पानी डालेंगे थोड़े सा इसमें नमक डालूंगे अब इसको हम मिला देंगे मैंने कडाही धिमे आच में चड़ा दिया है अब मैंने कडाही में तेल डाला है तेल गरम हो चुका है अब मैं बरे को एक एक करके डालूंगे एक साइट से ब्राउन हो चुका है अब हम इसे दूसरे साइट पल्टेंगे अब ये दूनों साइट से पक चुके हैं अब हम इसे निकाल देंगे बरे को हम निकाल के दही वला जो पानी रखा है उसमें डाल देंगे हम बरे को दवा के देखते हैं पानी इसके अंदर सोख चुका है तो हम इसे पाहा बाहर निकाल लेंगे गूड और इमली को हम पेस्ट बना लेंगे अब हम इसे प्लेट में तयार करते हैं देखिए मैं इसमें बड़े रख रही हूँ इसके उपर मैं दही डालूंगे इसके उपर जो इमली और बोड का पेस्ट बनाया वो डालूंगे इसके उपर जो जीरा पिसके रखा हुआ था उसे डालूंगे अब इसके उपर काले नमग डालूंगे उपर लाल मिर्च डालूंगे देखिए ये तही बड़े देखने में कितने खुब्सूरत लग रहे हैं खाने में भी उतना ही टेस्टी हैं लोग भी अपने घर में बनाएं और कमेंट करकर बताएं कि हमारा रेसिपी कैसा लगा अगर हमारा रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक, सेर और कमेंट करें धन्यवाद ज्रत करें